नागौर लोगसभा से बीजेपी प्रत्याशी ज्योती मिर्धा का जन्व 26 जुलाई 1972 को दिल्ली में हुआ था पिता राम परकाश मिर्धा और माता वीडा मिर्धा हैं ज्योती ने ग्रेजुएशन करने के बाद 1997 में जैपुर के SMS मेडिकल कॉलेज से MBBS की डिग्री ली इसकी शादी हरियाना के बिजनेसमेन नरेंदर गहलोट से हुई ये इंडिया बुल्स इंसरेंस एजेंट्स प्राइवेट लिम्टेड के मालिक हैं 2009 में पहली बार नागौर लोगसभा सीट से कॉंग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ा और बीजेपी के बिंदु चौधरी को एक लाख पचास हजार से ज्यादा वोटों से हरा कर पहली बार सांसत चुनी गई लेकिन जब 2014 में दूसरी बार चुनाव लड़ी तो बीजेपी के सीयार चौधरी से लगभग 75,000 से अधिक वोटों से हार गई और 2019 में हनुमान बेनिवाल से 1,81,260 वोटों से हार गई थी और 2023 के विधान सभा चुनाव से पहले आप सीमत भेद की वज़ा से कॉंग्रेस छोड़ बीजेपी में शामिल हो गई और अब नागौर लोग सभा सीट से बीजेपी के टिकट से चुनाव लड़ेंगी अब देखना होगा कि क्या इस बार चुनाव जीत पाती हैं